हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? सबसे पहले तो मैं अपने व्यूअर से, अपने सब्सक्राइबर से बहुत बहुत सॉरी फील करती हूँ कि मैं इतने दिन से आ नहीं सकी क्योंकि मेरे थोड़े हेल्थ इश्यूज़ चल रहे थे। अब मैं ठीक हूँ, अब मैं आपको रेगुलर वीडियोस दूँगी। तो प्लीज़ आप मेरी वीडियोस को जैसे पहले प्यार कर देते थे वैसे ही मेरी वीडियोस को अभी भी प्यार देना। तो आज का वीडियो कुछ इस प्रकार इस प्रकार होने वाला है कि मैंने विंटर्स में ज़्यादातर जो प्रोडक्ट्स हैं वो ड्राई हो जाते हैं। मेरा लाइनर जो मैं यूज़ कर रही थी वो ना ड्राई हो जाता। आप जिस जैसे भी मर्ज़ी आप अच्छे से अच्छा सा ब्रांड ले लो, ठीक है, लेकिन अगर वो ड्राई हो जाए तो वो वेस्ट ऑफ मनी हो जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि आप अपना ड्राई जो लाइनर है, आई लाइनर है, gel eyeliner को आप कैसे liquid gel eyeliner में convert कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं, उसको वेस्ट होने से बचा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपनी अपनी वीडियो में आपको लगा के भी दिखा रही हूँ कि किस तरह से आप इसको ड्राई हुए लाइनर को liquid liner में convert कर सकते हो और अपने अपने आ, जो वेस्ट मनी वेस्ट है उससे उससे बच सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको दिखा रही हूँ कि जो लाइनर है वो देख देखिए कितना अच्छा लग रहा है। मैं जूम करके दिखा रही हूँ भी लाइनर जो मेरा ड्राई हो गया था gel eyeliner, उसको मैंने liquid में कैसे convert convert किया है, जिससे कि आपकी आ, आ, जो लाइनर है आपको दोबारा बाय ना करना पड़े, ठीक है। तो वीडियो लंबी ना करते हुए वीडियो को हम आज स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको उसके लिए आपको दो इंग्रेडिएंट्स चाहिए। ऑब्वियस है आपका जो ड्राई लाइनर है वो वाला, और एक और इंग्रेडिएंट उसमें ऐड करना है जिससे आप अपने liquid eye liner में convert कर सकते हो। दूसरा इंग्रेडिएंट है रोज़ वाटर। रोज़ वाटर आप सब यूज़ करते हो एज ए टोनर। उसका एक ये भी यूज़ है कि आप आपका लाइनर जो है वो जेल लाइनर जो है वो ड्राई हो गया है तो उसमें आपने क्या करना है, थोड़ा सा रोज़ वाटर मिक्स करना है, ठीक है। आप चाहे तो चाहे तो अपने लाइनर में डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये देखिए मेरा जो मैबलिन का इतना महंगा 500 नियर होगा ये इसकी कॉस्ट, तो ये क्या हो गया, ड्राई हो गया, ठीक है। तो मैंने उसमें रोज़ वाटर के दो तीन पंप डाले हैं, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। जब आपने लगाना हो तो आप इसमें यूज़ रोज़ वाटर मिक्स कर सकते हैं।
तो ये देखिए कितनी liquid कंसिस्टेंसी में convert हो गया है। तो आप ये जेल लाइनर जो है वो एक तो liquid में convert हुए ही, हुआ ही है, ठीक है। दूसरा और क्या हुआ है, आपका जो लाइनर है वो smudge proof भी बन गया है। अगर आपका लाइनर smudge proof नहीं है तो, तो, तो इस तरह से आप अपने लाइनर को smudge proof बना सकते हैं और liquid liner में convert कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा भी अच्छी लगी हो आज की, तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ये liquid फॉर्म में convert होने के बाद कितनी अच्छी से ये ग्लाइड कर रहा था, इतनी अच्छी से और इतने ईज़िली ये लग रहा था ना मेरे से, एक सेकंड के अंदर अंदर मैंने लगा लिया इसको। आप देख सकते हैं। आप भी ये वाला हैक और trick ज़रूर यूज़ कीजिए और मुझे कमेंट डाउन करके बताइए कि आपको ये trick आपके लिए कितनी useful रही है। इस trick को useful बनाने में बनाने इस इस trick को useful बनाइए और यूज़ कीजिए और इस इसका फ़ायदा उठाइए। ठीक है, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और मेरी वीडियोस में आप रेगुलर आपको मेरी वीडियोस मिलेंगी। आप गाइस प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। Thank you Baba guys, bye bye, take care.